हेलो दोस्तों, Drishti PCS के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर UPPCS PT टारगेट के एक अगले एपिसोड पर चर्चा करने वाले हैं, जो कि Geography यानी भूगोल से संबंधित होगा। आइए देखते हैं हमारे पहले प्रश्न को। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक साइड आपके लिए क्या है, पहाड़ी क्षेत्र दिए हुए हैं और दूसरी तरफ राज्य। तो देखिए कौन कौन सी पहाड़ी है, मिरी, खासी, बरेल, मिशमी, मिकिर। और राज्य कौन कौन से हैं, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, असम और असम। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन से युग्म सही हैं और इनमें से कौन सा सुमेलन सही है। उपयुक्त में से सही युग्म बताइए। ऑप्शन क्या है, एक दो चार, एक तीन चार पाँच, एक दो पाँच, एक दो तीन चार और पाँच। इस प्रश्न की बात करें तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। मिरी और मिशमी पहाड़ियां अरुणाचल प्रदेश में, खासी पहाड़ियां मेघालय में, मिकिर पहाड़ी असम में है। इसके अलावा बरेल पहाड़ियों का विस्तार तीन राज्यों में है, जैसे असम, मणिपुर और नागालैंड। उत्तर पूर्वी हिमालय की ज्यादातर पहाड़ियां छोटे बड़े नदी नालों के द्वारा अलग होती हैं, जहां अनेक जनजातियां झूम या स्थानांतरित कृषि करती हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा कैलाश और मानसरोवर की यात्रा करने वाले तीर्थयात्रियों द्वारा उपयोग किया जाता है? हमारे ऑप्शन है दिफू दर्रा, लिपुलेख दर्रा, बुर्जिला, लानक लॉ। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में अवस्थित है। इस दर्रे का उपयोग तीर्थयात्रियों द्वारा कैलाश और मानसरोवर की यात्रा पर जाते समय किया जाता है। यह दर्रा भारत और चीन के बीच होने वाले व्यापार के लिए स्थलीय मार्ग भी प्रदान करता है। दर्रे दुर्गम पहाड़ों में पाए जाने वाले प्राकृतिक आवागमन के मार्ग होते हैं। स्थानीय भाषा में दर्रे को ला कहा जाता है, जैसे नाथुला, बुर्जिला, लानक लॉ आदि। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कोयम्बटूर से कोची तक जाने के लिए निम्नलिखित में से किसको पार करना पड़ेगा? हमारे ऑप्शन है थालघाट, भोरघाट, पालघाट, सेनकोट्टा। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, पालघाट कोयम्बटूर और कोची के बीच का संपर्क मार्ग है। भोरघाट मुंबई से पुणे का और थालघाट नासिक से मुंबई के बीच का संपर्क मार्ग है। सेनकोट्टा त्रिवेंद्रम और मदुरै के बीच एक संपर्क मार्ग है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में लावा पठार की अधिकतम मोटाई मिलती है। हमारे ऑप्शन है गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, क्रेटेशियस काल में प्रायद्वीपीय क्षेत्र में ज्वालामुखी उद्भेदन से भारत के लावा पठार का निर्माण हुआ। ज्वालामुखी उद्गार से निकले तप्त लावा के ठंडा होकर फैलने से दक्कन के पठार का निर्माण हुआ। इस पठार की अधिकतम मोटाई मुंबई तट के पास है। यह मोटाई लगभग 3000 मीटर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
छोटा नागपुर के पठार को भारत का रूर प्रदेश कहते हैं, क्योंकि यहाँ खनिज संसाधनों के विपुल भंडार हैं। कर्नाटक पठार की चट्टानें आग्नेय अथवा रवेदार हैं तथा इनमें कहीं भी प्राचीन जीवाश्म नहीं पाए जाते। उपर्युक्त में से सही कथन है और हैं, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब है। छोटा नागपुर पठार को भारत का रूर प्रदेश कहते हैं। यहाँ खनिज संसाधनों के विपुल भंडार हैं, अतः कथन एक सही है। कर्नाटक पठार के उत्तरी भाग में कृष्णा व तुंगभद्रा नदियां प्रवाहित होती हैं। दक्षिण भाग में इसे मैसूर पठार के नाम से जाना जाता है। इस पठार की चट्टानें आग्नेय अथवा रवेदार हैं तथा इसमें कहीं भी प्राचीन जीवाश्म नहीं पाए जाते, अतः कथन दो भी सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप है। हमारे ऑप्शन है सालसेट, अंडमान, लक्षद्वीप, माजुली। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए सालसेट, या कहीं कहीं आपको सालसेट भी मिल सकता है। यह द्वीप भारत के पश्चिमी तट पर स्थित महाराष्ट्र में है। इस द्वीप पर मुंबई के दो प्रमुख क्षेत्र ठाणे और मीरा भयंदर स्थित है। यह विश्व के सबसे घनी आबादी वाले द्वीपों में से एक है। यह 619 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है और यह लगभग 15 मिलियन से अधिक लोग यहाँ पर निवास करते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। हमारे ऑप्शन है डोडाबेट्टा, माकुर्ती, कलसुबाई या अनाईमुड़ी। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी अनाईमुड़ी चोटी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। यह चोटी अन्नामलाई पर्वत पर स्थित है, जिसकी ऊंचाई छब्बीस मीटर है। डोडाबेट्टा नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। माकुर्ती नीलगिरी पर्वत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। वहीं कलसुबाई महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत के मैदानी भाग को उच्चावच व भौतिक लक्षणों के आधार पर कितने प्रदेशों में विभाजित किया गया है? हमारे ऑप्शन है तीन, चार, पाँच या छह। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। भारत के उत्तरी मैदान को उच्चावच व भौतिक लक्षणों के आधार पर पांच महत्वपूर्ण प्रदेशों में विभाजित किया गया है। कौन कौन से हैं वे? भावर, तराई, बांगर, खादर और डेल्टा। भावर से डेल्टा का विकास पश्चिम से पूर्व की ओर क्रमिक रूप से होता है। अब जान लेते हैं इनके बारे में। भावर की बात करें तो शिवालिक के गिरिबद्ध प्रदेश में सिंधु नदी से तीस्ता नदी तक के क्षेत्र को भावर कहते हैं। इस भूभाग में पत्थर, बजरी और कंकड़ आदि की अधिकता होती है, जिसकी वजह से ये भूमि कृषि के लिए अनुपयुक्त होती है। दूसरा है तराई। यह भावर प्रदेश के दक्षिण में स्थित दलदली क्षेत्र है। यहाँ की भूमि नम रहती है, अतः यह क्षेत्र गन्ना, चावल और गेहूं के लिए उपयुक्त है। वहीं तीसरी है बांगर। यह उत्तरी मैदान की उच्च भूमि है जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी से निर्मित होती है। इसका विस्तार मुख्य रूप से पंजाब और उत्तर प्रदेश के मैदानी भागों में पाया जाता है। खादर की बात करें तो यह मैदानी क्षेत्र की निचली भूमि है जो नवीन जलोढ़ मिट्टी द्वारा निर्मित है। यह क्षेत्र कृषि की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी होता है। इस मिट्टी में चावल, गेहूं, गन्ना, तिलहन आदि की कृषि की जाती है।
अब बात करते हैं डेल्टा की। इसका विस्तार पश्चिम बंगाल के निचली घाटी क्षेत्र में पाया जाता है, जहां उच्च भूमि को चार कहा जाता है। इस क्षेत्र में जूट और पटसन का उत्पादन किया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र है। हमारे ऑप्शन है गंगा नदी घाटी, चंबल नदी घाटी, गोदावरी नदी घाटी, उपरोक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, चंबल नदी घाटी भारत में अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र है। इसे बीहड़ या खाद भूमि कहते हैं। यह क्षेत्र मालवा के पठार के अंतर्गत आता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उत्तर से दक्षिण की ओर इन पहाड़ियों का क्रम व्यवस्थित कीजिए। जवादी पहाड़ी, नगारी पहाड़ी, नल्लामलाई पहाड़ी या सिरुमलाई पहाड़ी। विकल्प एक दो तीन चार, दो तीन एक चार, चार तीन दो एक, तीन दो एक चार। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। आइए देखते हैं कि उत्तर से दक्षिण की ओर इन पहाड़ियों का क्रम क्या होगा। सबसे पहले होगा नल्लामलाई पहाड़ी, फिर नगारी पहाड़ी, फिर जवादी पहाड़ी और फिर सिरुमलाई पहाड़ी। ये सभी पूर्वी घाट की प्रमुख पहाड़ियां हैं। नल्लामलाई और नागारी पहाड़ी आंध्र प्रदेश में हैं, जबकि जवादी और सिरुमलाई पहाड़ी तमिलनाडु में स्थित हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? लक्षद्वीप अरब सागर में प्रवाल भित्तियों द्वारा निर्मित एक द्वीप समूह है। दूसरा, लक्षद्वीप की राजधानी कवारत्ती 9 डिग्री चैनल के उत्तर में स्थित है। उपरोक्त में से सही कथन आपको बताने हैं। ऑप्शन है एक और दो दोनों, केवल एक, केवल दो, ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी लक्षद्वीप अरब सागर में 36 द्वीपों का समूह है जो प्रवाल भित्तियों द्वारा निर्मित है। अतः कथन एक सही है। लक्षद्वीप की राजधानी कवारत्ती है जो 9 डिग्री चैनल के उत्तर में स्थित है। अतः यहाँ पर कथन दो भी सही है। तो आज के सेशन में इतना ही। मिलते हैं नए सवालों के साथ, नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।